Hello friends, welcome to drama reviews once again episode one to four part one. Series की स्टार्टिंग में हमें हमारे मेन कैरेक्टर सोवन और हेसंग दिखाए जाते हैं। हेसंग अपनी गर्लफ्रेंड सोवन से बहुत प्यार करता है। वो दोनों साथ में स्कूल में पढ़ते थे, पर अब हेसंग इंटर्नशिप कर रहा होता है। उसकी बॉस उसे बिजनेस ट्रिप का पूछती है, जिसे वो मना नहीं कर पाता। पर नेक्स्ट वीक उसे अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बाहर जाना होता है अपनी एनिवर्सरी के लिए। सोवन जब उसे डिनर पर मिलती है तो उसे एनिवर्सरी के लिए बाहर जाने से मना कर देता है, क्योंकि उसे बिजनेस ट्रिप पर जाना होता है। पर वो उसे गुस्सा करके डिनर छोड़कर चली जाती है। बाहर हेसंग सोन को बहुत मनाता है, पर वो बहुत रो रही होती है और कहती है तुम्हें जैसा करना है वैसा कर लो, और आगे कहती है कि सिर्फ मैं ही हमारे रिलेशन को संभाल कर रखना चाहती हूँ, और वहाँ से चली जाती है। जाते वक्त उसे वो दिन याद आता है जब हेसंग उसके लिए कीरिंग लाया था और उसे अपनी गर्लफ्रेंड बनने के लिए प्रपोज किया था। वो कीरिंग आज भी सोन के पास होता है। इधर हेसंग ऑफिस में सोन की बातें याद कर रहा होता है और अपने रूम में आकर दुखी मन से बैठ जाता है। तभी उसे सोन का कॉल आता है। वो गार्डन में जाता है, सोन वहां बैठी होती है। फिर सोन उसे ब्रेकअप कर लेती है और कहती है तुम्हें अपनी जॉब का ध्यान देना चाहिए, और वहां से जाने लगती है। हेसंग उसका हाथ पकड़कर कहता है कि अगर मैं तुम्हें नहीं दिखूंगा तो तुम्हें सही लगेगा। वो कहती है अब तुम मुझसे प्यार नहीं करते, मैं ही हमेशा सब ठीक करने की ट्राई करती रहती हूँ, इसलिए अब हमें अलग हो जाना चाहिए। फिर हेसंग उससे जाने देता है, पर वो वहीं बैठा रो रहा होता है और सोन भी घर आकर बहुत रोती है। तभी सोन एक एयरपोर्ट पर होती है। तभी एक लड़का भी वहां आ जाता है। जैसे ही दोनों एयरपोर्ट से बाहर जाने लगते हैं, सोवन उस लड़के पर गिर जाती है। वो सॉरी बोलती है और वहां से भाग जाती है। इधर हेसंग भी एयरपोर्ट पर होता है। तभी उसकी सीनियर आती है। वो कहती है कि मीटिंग मंडे को पोस्टपोन हो गई है, इसलिए अगर तुम जाना चाहो तो चले जाओ, पर हेसंग रुकना चाहता है। फिर दोनों एयरपोर्ट से बाहर जाते हैं। इसके बाद उस लड़के को दिखाया जाता है जो सोन से टकराया था। वो फोटो खींच रहा होता है। उसे सोन दिखती है। वो सोन को उसका कीरिंग दे देता है जो एयरपोर्ट के बाहर गिर गया था। फिर दोनों कॉफी पीते हैं। वो बंदा कहता है कि तुम अकेली हो, यहाँ पर लोग या तो फ्रेंड्स के साथ आते हैं या फिर अपने लवर्स के साथ। सोन कहती है मुझे बॉयफ्रेंड के साथ आना था पर हमारा ब्रेकअप हो गया। फिर वो अपना नाम कैंग चौहान बताता है और उसे उसका नाम बता देता है। वो हैरान हो जाती है। वो कहता है तुम्हारी कीरिंग पर लिखा था। इधर हेसंग और सीनियर घूम रहे होते हैं। फिर वो वहाँ सोन को कैंग के साथ दिखता है। कैंग सोन की फोटो खींच रहा होता है। इधर सीनियर सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते थक जाती है। हेसंग उसे हाथ देता है। दोनों बैठकर बातें करते हैं। हेसंग उसे बताता है कि मैं यहाँ हमेशा अपनी एक्स गर्लफ्रेंड के साथ आता था। फिर सीनियर गिरने लगती है। हेसंग उसे संभालता है। ये सीन सोन भी देख लेती है। दोनों एक दूसरे को मिसअंडरस्टैंड करते हैं। इसके बाद हेसंग सोन को पुकारता है और कहता है कि ये सब मिसअंडरस्टैंडिंग है। वो कहती है कि अब कुछ बात नहीं करनी उसे और उसे अब कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर वो कैंग के साथ वहां से चली जाती है। इधर होटल रूम में हेसंग परेशान होता है। तभी सीनियर उसे ड्रिंक के लिए इनवाइट करती है।
और सोयन के बारे में पूछती है और पूछती है कि ब्रेकअप क्यों किया। वो कहता है कि पहले हम अलग थे, अब धीरे धीरे सब चेंज होने लगा, इसलिए ब्रेकअप हो गया। सीनियर उसके पास आती है और उसे किस करने वाली होती है। वो हैरान हो जाता है और मना करता है। सीनियर कहती है तुम उससे बहुत प्यार करते हो, इसलिए तुम उसे वापस पालो, मैं तो सिर्फ तुम्हारा टेस्ट ले रही थी। फिर वो वहाँ से चली जाती है। सुबह सोन घूमने जाती है और उसे हेसंग की बातें याद आ रही होती हैं। तभी कैंग आ जाता है। फिर दोनों बातें करते हैं। सीनियर कॉफी पी रही होती है। हेसंग भी वहाँ आता है और उसके हाथ में एक बुके होता है। वो पूछती है तुम जा रहे हो? हेसंग कहता है कि मैं उससे मिलने जा रहा हूँ, मुझे पता है कि वो कहाँ होगी। इधर कैंग और सोन बहुत इंजॉय करते हैं, दोनों एक दूसरे को thank you बोलते हैं। फिर सोन को ठंड लग रही होती है, कैंग उसे अपना जैकेट देता है। दोनों बहुत बातें करते हैं। तभी कैंग सोन को हक करता है। वहाँ हेसंग आकर उन दोनों को हक किए हुए देख लेता है और अपना टूटा हुआ दिल लेकर वहाँ से चला जाता है। तभी सोन उसे गुस्सा करती है और उसकी जैकेट लौटा देती है। सोन कहती है कि शायद तुम लड़कियों को जल्दी इम्प्रेस कर लेते होगे, पर मैं वैसी लड़की नहीं हूँ। कैंग कहता है मैं तुम्हारे बारे में ये नहीं सोचता। वो कहती है तो ये क्या था? कैंग कुछ नहीं कह पाता। सोन गुस्से में वहाँ से चली जाती है। सीनियर हेसंग को एक जगह पर बैठा हुआ देखती है। वो बहुत रो रहा होता है और उससे रोने का कारण पूछती है। फिर उसे कंफर्ट करती है। इधर सोन अकेले घूम रही होती है। तभी उसे हेसंग की बातें याद आती हैं और कैसे वो उसका हमेशा ख्याल रखता था और उसे बहुत पैम्पर करता था। वो हर उस जगह जाती है जहाँ पर वो हेसंग के साथ जाया करती थी और उसे हर जगह पर मिस कर रही होती है। वो एक जगह पर जाकर बहुत रोती है। तभी हेसंग उसके पास आ जाता है और उससे पूछता है कि तुम ठीक हो? वो कहती है कि वो ठीक है। फिर हेसंग कहता है कि तुम हमेशा अपनी ब्यूटीफुल स्माइल से मुझे देखती थी, इसलिए मैं तुमसे प्यार करता था। मुझे नहीं पता था कि तुम कैसे सब ठीक कर रही थी, तुम कितना एफर्ट डाल रही थी। फिर उससे सॉरी बोलता है और कहता है सब मेरी गलती है, और वो भी बहुत रो रहा होता है। फिर वहां से जाने लगता है। सोन उसे रोकती है और पूछती है तुम ये सब क्यों कर रहे हो? वो कहता है अब मैं सब रियलाइज कर रहा हूँ। यहाँ Part1 का एंड होता है। Thank you, thank you for watching.